बीजेपी के राश्ट्रिया ध्यक्ष जगत प्रकाश नड़ा हमारे बीच में है जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन करिए जेपी नड़ा जी का नड़ा जी आपका बिनंदन है और न्यूज एटीन देश का सबसे बड़ा न्यूज नेटवर्क है और इस समय आपको हमारे करोडो दर्शक डिजिटल माध्यम से और न्यूज एटीन इंडिया के माध्यम से लगातार देखेंगे और चर्चा की शुरुवात करनी है और आप से पहला सवाल पूछना है तो मेरे मन में इस समय एक ही सवाल आता है कि नड़ा जी प्रधान मंत्री मोदी ने इस सत्र का आगाज राम राम बोलकर करा था और क्या संकेत दे दिया है प्रधान मंत्री मोदी ने दो हजार चौविस के लोगसवा चुनाफ का देखिए जहां तक राम राम का सवाल है तो आदी काल से हम राम राम के नाम से लोगों को आदर सूचक तरीके से उनका अभिवादन करते हैं जहां तक दो हजार चौविस का सवाल है निश्चित रूप से सारा देश राम में हो रखा है और एक वातावरन समाज में व्याप्त है लोगों में बहुत उत्सा है और उत्सा के साथ साथ एक खुशी का महौल है और ये एतिहासिक सत्य है कि 500 साल के पश्चात इतनी बड़े संगर्ष के बाद ये सौभाग मिला है और यहां बैठे लोगों को और दुनिया को देश को उन सब लोगों को अपनी आखों से राम लला को सही स्थान पर विराजमान होते हुए देखने का सौभागे मिला है तो ये एक लंबी यात्रा के पश्चात हुआ है जिसका असर हर दृष्टी से समाज में पढ़ा है दो हजार चौबीस क चुनाओं के दृष्टी से भी लोग खुश्णमा माहौल में इस चुनाओं में आगे जाने वाले हैं जी प्रधानमंत्री मोदी ने एंडिय को 400 बीजेपी को 370 सीटों की बात करी और साथी साथ विपक्ष की अलाइनमेंट की भी बात करी कॉंग्रस की अलाइनमेंट की ब हम कभी ओवर कॉंफिडेंट नहीं होते हैं और नहीं कभी हम अपना कॉंफिडेंस विपरीत परिस्तिती में लूज करते हैं जी हम फैक्शल पुजिशन का एसेस्मेंट करते हैं और फैक्शल पुजिशन को ध्यान में रखते हुए ही वक्तव्य देते हैं अब जब हम इस को कहते हैं तो अकसर मीडिया वाले और मीडिया जगत उसको गलत तरीके से सोच लेता है जैसे अब यह उदारन लीजिए आप ही लोग तीन मेने दो मेने पहले बोलते थे मद्यपरदेश गया शत्यजगर भूल जाओ राजिस्तान फिफ्टी फिफ्टी अब हंड्रेड हंड् मैं बोलता था कि हम जीतेंगे यह ओवर कॉंफिडेंस है यह ओवर कॉंफिडेंस नहीं है 24 इंटो 7 इंटो 365 all seconds all time busy in that activity is the reason which gives us success जी तो दो हजार चौबीस को भी हम उसी तरीके से देखते हैं मैं आपसे चाहूंगा कि जड़ा आप एक अनालिसिस करा लीजिए कि पिछले प प्रदान मंतरी जी ने देश के कितने जिले घूम लिये कितनी वार वो किस कि स्टेट में चले गए the most mobile prime minister who has been actively associated with the people of India this is his track record तो संद दो हजार चौबीस में क्या निकलेगा वही निकलेगा जो हमने मता है तो लेकिन अब यह सारी चीजें अगर प्रदान मंतरी मोदी जी करते हैं देश के सामने दस साल में किये हुए कारें का उन्होंने एक बहुत छोटी सी जलक जो कोई असल में एक घंटे में सवा घंटे में रखा नहीं जा सकता है दस साल में किये गए काम लेकिन उन्होंने एक छोटी सी जलक रखी है दिस अगर हम इसको कहें तो मैं एक ही शब्द कह सकता हूँ ट्रांस्फॉर्मेशन ओफ इंडिया ट्रांस्फॉर्मेशन ओफ इंडिया दस साल में देश बदल रहा है बदला है तो अगर ये सब को दिखता है तो सब को मोदी जी को चाहते हैं और चाहते हैं तो हमारा ये ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है पधान मंतर जी का ओवर उनने संभाख की बागस एक बाड़ी लेकन रहों की एक अच जीए की सकंडे कर रहे है। वो राज्य है आपके हाथ से निकल गया, यह तो मानना पड़ेगा. ऐसा है कि मैं राहुल जी के विशे पर बोल करके अपनी रणनीती को तकलीफ में नहीं डालना चाहता. मैं चाहूंगा कि वो और महनत करें, इसी प्रकार महनत करते रहें, मेरी शुब कामना हैं, मेरी शुब कामना हैं, वो महनत करें. और अच्छा है, वो जितना महनत करेंगे, अभी वो साउथ घूम करके आये थे, तो वहां का एमपी बोलता है कि साउथ इंडिया एक अलग कंट्री बना दो, निकले थे जोडो यात्रा पर, और ये तोडने के पैमाने तह करने लग गए, तो मध्यपरदेश में होकर के आय खाये थे, तो सरकार चली गई, इस यात्रा में बंगाल में उनको टाडा बाय बाय हो गया, बिहार पहुंच़ने पहुंचने तक सरकार ही तूट गई, अलाय है कि खत्म हो गया, मैं आउंगा निटीज जी पे भी लेकिन जब वो आसाम पहुंचे तो आप बीजेपी के मुख्यमंत्री है वापे हिमन तब इस्वा सर्मा जी उन्होंने फिया रेजिस्टर कर दी तो कॉंग्रेस कह रही है कि राहूल का एक भय तो है एक डर है बीजेपी के अंदर इस विश इसको भी नहीं जानते हैं मैं आपको उदारन देता हूं जेट प्लस सेक्योरिटी को एक पर्टिकलर रूट ही दिया जाता है इस ते इस रूट इस रूट इस नोट डिसाइडेड बाई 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 नी इंडिविजियल वार्कें से हम भी कहते हैं कि मैं यहां जाना चाहत है यह यह पुलिटिकल कंपल्शन होती है जहां पर साधारन व्यक्ति पांच मिनट में पहुंचता है मैं बीस मिनट लगाता हूं क्योंकि मुझे वो रूट चेंज करके देते हैं तो उनको एक रूट दिया गया अब लॉट मानने की आदप नहीं है तो इस तरीके की तकली होती है उनको कानून के दिश्टी से वो भीडवार वाला इलाका था बाकी सारी दिक्कते थी उसके दिश्टी से उनको बताया गया कि यह रूट आप ले लीजे अब आप उसका पुलिटिकल उप्योग करना चाहें तो आप कर सकते हैं हमारे पाइलेट्स कई बार कह देते ह कि सर वेदर इस नौट गुड इधर से जा सकते हैं उधर से जाना मैं बोलेगी पुलिटिकली मेरे को वहां नहीं जाने दिया जा रहा है यह कोई राहत की कारण मनता है क्या तो ऐसे ऐसे लेम एक्सक्यूस लगाने की आदत है कोई दिक्कत नहीं है उक ही घूमना चाहें द अब आप बताईये मैं उदाहरन देता हूं जी प्राइम मिनिस्टर वस्पीकिंग और लगातार वहां से रणिंग कमेंट्री चल रही थी वाल नोट देर देश निए अनी सीनियर लीडर आप पार्टी तो से प्लीज कीप कोईट प्राइम निस्टर इस पीकिंग इतने कॉ आप देने की का दम नहों दो दिन तुमको बोलने के लिए दिया गया तुम्हारे को टाइम दिया गया आर्गुमेट्स तुम्हारे पास थे नहीं और शालो आर्गुमेट्स वर गिविन कोई पढ़ाई करते नहीं हो पढ़ने निखने वाले लोग तुम रखते नहीं हो अ अब वो कहते हैं कि जैसे ED कारवाई कर रही है इस धेश के अंदर, जैसे Enforcements Directed कारवाई कर रही है, it is very very bad for democracy, I am quoting him, यह लोग तंत्र के लिए बहुत हानी कारक है, अब वो कोई नेता तो है नहीं, लेकिन उनका ये बयान आया. ऐसा है कि ज़रूरी नहीं कि सारे पढ़े लिखे लोग सारी चीज़ों की जानकारियां रखते हूँ, कोई आर्थ जगत का व्यक्ति, राजनितिक जगत का पंडित बन जाए तो कर तकलीफ होती है, इसलिए उनको कोई जानकारियां नहीं है, सचाई क्या है, आप बताएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए ये और वो और ये सब कुछ करके गए, मुड के आयनी, घूम घूम करके थग गए, हम तो ढून रहे हैं, हमने का ओथ दिलाने के लिए तो ले आओ भाई, वो भी जेल में हो रहा है, मैं क्या करूँ, तो इनको अब ये सब लोग, अब हेमन सुरेन है, मैं इश्वर की शपत लेता हूँ, मैं समविधान की रक्षा करूँगा, एडी की दस नोटिसेस पर आप नहीं गए, इस इस दी बहवियर ऑफ चीफ मिनिस्टर, एडी एड तो गो तो यर रेसिदेंस, एक उनी के कॉपी करने वाले पांच वार एडी का नोटिस उन्होंने रिजेक कर दिया, दिली के मुखे मंतरी, हम क्या करें, अरे नोटिस, SIT कमिटी की नोटिस, प्रधान मंतरी मोधी जी को भी आई थी, प्रधान मंतरी मोधी जी अकेले गए थे, क्या BJP के पास लोग नहीं थे, कि नारे लगाते, क्या BJP के पास लोग नहीं थे, जो बाहर तमाशा कर सकते थे, लेकिन नहीं, चीफ मिनिस्टर, गुजरात के रूप में, प्रधान मंतरी मोधी जी ने कहा, कोई पारिटी का कारे करता नहीं आएगा, S.I.T. ने मुझे बुलाया है, मैं जाओंगा, उन्होंने साथ घंटे फेस किया, और निचली इदालत से लेकर के, सुप्रीम कोर्ट तक बाइश्जद बरी होकर के आए है, यह हमने रिस्पेक्ट तो दी कंस्टिटूशन, रिस्पेक कि नोटिस को, मैं जैपूर जा रहा हूं, मैं फलानी जगह जा रहा हूं, अब मैं कहना नहीं चाहता है, बहुत से ऐसी जगह है, जहां जाने की कारी आ गई होगी, अब वो शब्द मैं नहीं बताना चाहता, तो वो भी जगह हैं, वहां जा सकते हैं, तो यह ऐसे लोग हैं कि जो अच्छा दूसरी बात ये है कि आप राहूल गांधी कल चले जाए कि भई मेरे को ये मेरे खिलाब गलत केस चल रहा है ये मैं बेल से वापस आना चाहता हूं मेरा बेल वापस करो और मेरो पर से केस हटाओ कहे ना सोर्या गांधी कहे ना बाकी लोग कहे ना क्यों नहीं कहते हैं ये तो बेल इनके लिए एक तरीके से पैरेडाइस है पैरेडाइस ये बचे हुए है या जीवन बेल के बीच में गुजार रहे da और आप जाते हैं कि इडी तंकर रहा ह॥ है रोपे पेड़ बबूल का आम ना को करो ए गलत का म करो तो आयो है तो भसोगों जबनाव के घर भी बच्चती है सो फिर आरोप लगता है कि दूसरी तरफ यानि आपकी तरफ सब पाक साफ है आप इसके आगे वाशिंग मशीन बूलना भूल गए देखिए कोई भी केस वापस किसी का नहीं हुआ है किसी का भी केस वापस नहीं हुआ है सब केस चल रहे हैं और कानून से बड़ा कोई नहीं है और मैं ओन रिकॉर्ड बोलता हूं कि कानून से बड़ा कोई नहीं रहेगा यह तो हम कानून मानने वाले लोग में से हैं आप क्या सोचते हैं कि मेरे उपर कभी केस नहीं चला होगा मैं राजनितिक कारे करता हूं, मैंने कोड़ फेस किया हुआ है, तो यह तो ऐसे कामों में नहीं रहा है, कभी मैं आंदोलन के दौरान मेरे उपर भी केस हुए है, हाँ गलत फैमी में मत रहिएगा क्यों कोई मेरे उपर केस हुआ है, लेकिन हाँ, कानून की रिस्पेक्ट करन है, अब अनदोलन करते हैं, तो आंदोलन में चलता है, हम जवाब देते हैं, हम उसको रिसपॉंड करते हैं. हेमन सोरेन जी तो चले गए जेल में अब किसी और भी देश में मुख्यमंत्री के ग्रह नक्षत्र खराब है जिनके साथ ऐसा कुछ हो सकता हूं यह हमारे हाथ में नहीं क्योंकि हम सारी एजेंसी को कानून के अनुचार काम करने के लिए यह सरकार लान मंत्री मोदी जी की सरक यह उनका मैंके एक्जामपल देता हूं अर्विंद केजरिवाल जी को पांच ED के नोटिसे आ चुके हैं और वो पांच नोटिसेस पे नहीं गए है अब शक हो रहा है या फिर आपको डर लग रहा है कई और बोल भी रही है हम आपनी पार्टी कि अगला नंबर अर्विंद से आप ED के नोटिसेस को लेम एक्सक्यूजेस पर आप नहीं जा रहे हैं यह बता रहा है कि आप कहीं न कहीं डर रहे हैं कहीं न कहीं आपके पास सवालों का जवाब नहीं है कहीं न कहीं आपके दारी में तिनका फसा हुआ है तो वो जो दारी में तिनका फसा हुआ है वो को तकलीफ दे रहा है और वो आपको तकलीफ देगा भी देगा उसमें हम हम कहां हम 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 ह तो इस बार साउथ में आपने ऐसा क्या कर दिया है कि आपका मेंडेट वहां बढ़ेगा यानि आपकी सीटे वहां बढ़ेगी करनाटा के कैसा राज्य जहां पर आपका शासन था वो राज्य आप हार गए हैं तो क्यों आप इतना कॉंफिडेंट है क्योंकि साउथ में 132 और नौर्थ बीजेपी का, हन्दी भाषी बीजेपी के, साउथ में बीजेपी के अथाईस लोकसभा के सदस्य हैं और कांगरेस के84 साटाइस don't develop this perception that we are not in south we are very much in south and more than the congress we are in south number one number two that you have said that this is Karnatak is like this. Okay, we are playing, there is a match, there are two goals from there and four goals from there. If one half pass gets missed, then it goes away from there. Now what happened in Himachal? The cart is on the cart, let's do the election in Himachal. You have to do the election in Karnatak. Karnatak करा लो, अब इनकी guarantee, इनको समझ में आ रही है, तो लोगों को थोड़ी देर के लिए गुम्रा कर लेना, गलत तरीके से अपने vote को खीच लेना, यह सब चीजे चलती हैं, थोड़े समय तक चलती हैं, उसके प्रभाव में लोग आ जाते हैं, करनाटक उस कारण से उनको सरकार मिल गई, आज उनकी हालत क्या, आज election करा लिजी आप, आपको पता चल जाएगा, करनाटक की जनता क्या बोल रही हैं, और आप election मत भी कराईए, 2024 का, करनाटक का, वहां की आप हिमाचल की टैली देख लिएगा, आपको उत्तर मिल जाएगा, यह ठीक है, यह सब बड़े बहिलाओं के लिए यह करेंगे, एक लाख नोकरी देंगे, बलाना करेंगे, यह करेंगे, वो करेंगे, इस अब कहे कर के थोड़े दिन चला लिया इनो ने, अब वो हांडी लेकिन तमिलाडू में आपका अलाइंस था एई-डी-मक के साथ वो अलाइंस टूट गया है तो तमिलाडू में बीजेपी का अपना धंखम नहीं है तो क्या आपको नहीं लगता वो भी जटका लगेगा बीजेपी के लिए ऐसा है देखिए हम प्रयास करेंगे एंडिये एक स्ट्रॉंग रूप में आगे बढ़े सब लोगं को हम साथ लेकर के चलने का प्रयास करते हैं और जरूरी नहीं है कि सब जगा हमको सफलता मिले लेकिन फिर भी मैं एक बात जरूर कहता हूं कि हमारा हर जगा वोट शेर और सीट शेर ये बढ़ता ही जाएगा औ और इसी को हम आगे बढ़ाएंगे यह मैं कहना है चलिए अब महारास्ट्र की तरफ आते हैं महारास्ट्र में सीट अलाइनमेंट को लेकर इंडिया गडबंदन में जो हो रहा है लेकिन एंडिये में भी खटपट चल रही है खबर या रही है कि वहां पर वहां पर भी मामल आग्राया जम नहीं रहा है अजीट पवार और शिंदेस 2500 दूरह के साथ है और सब बहुत अच्छे तरीके से होगा सीट शेविंग भी अच्छी ओगी और बहुत अच्छे तरीके से म चुनाओं में जाएंगे कोई दिक्क्त की बात नहीं इसमें कोई दौ्राय नही होता कि जब एलाइंस की बादची शुरू होती है, सीट्स की बाद शुरू होती है, तो हरे कोई अपना अपना दावा पेश करता है, बाद में सब लोग मिल करके तहे करते हैं, अच्छा रहे हैं. जी, अब माराश्य से बिहार की तरफ आ गए हैं, एक सवाल मैं आप से पूछना जाता हूँ, और ये मेरा सवाल नहीं है, ये देश की जनता का सवाल है, नितीश जी अब तो वापस नहीं जाएंगे? नहीं, मुझे नहीं लगता, लेकिन एक बात उसमें से समझने की है, कि पहले भी मैंडेट दो हजार बीस में, जिसके कारण वो गए वहाँ, लेकिन उनको ध्यान में आ गया, और हमारा मानना ये है कि नाचुरल एलाइंस, मैंने उस दिन भी कहा था, कि उनका नाचुरल एलाइंस, और जिसको हम कहते हैं कि और गैनिक एलाइंस, वो बीजेपी के साथ ही है, वो और किसी के साथ नहीं है, और जब जब वो बीजेपी के साथ आये हैं, बिहार प्रदेश को stability मिली है, बिहार प्रदेश को development मिला है, बिहार प्रदेश को law and order situation control में आया है, तो he also understood, और उन्होंने इस बात को ध्यान में रख करके, फिर से आने का हमारे साथ पेशकश की अब मैं किस नेता ने बीजीपी के क्या-क्या नहीं कह सकता, यह तो उनको तेह करना है, हमारे तरफ से सब के लिए सब का साथ, सब का विकाद, सब का विश्वाद, सब का प्रयाद, तो मतलब कतार में कई और दल है, कतार में लाइन में कई और कई और दल है, नहीं ऐसा नहीं है, यह कभी आ जाते हैं, तो हो जाएगा, नह नहीं आएंगे तो नहीं होगा है कोई इनको लाइन में लगाना नहीं और इन लेफिफने भी नहीं चाहिए रखकर अलकेले अकेले ही यारे चाहिए जी के अगला सवाल हैं कि bye que tocar 54 उमांध्र committed Khourdh évidemment इस मंच पह थे और खड़के जी ने बहुत थोड़े दिनों पहले एक बहुत बड़ा उनका एक स्टेट्मेंट था कि अगर दो हजार चॉबिस में मोदी दुबारा जीत के आते हैं तो लोगतंत्र समाप्त हो जाएगा चुनाव खतम हो जाएंगे देखिए सचाई तो यह है कि कॉंग्रेस पार्टी का इतियास यह एमर्जेंसी भूल गए है डेल लाख लोगों को इन्होंने मेंटेनेंस ऑफ इंटर्नल सेक्यूरिटी आक्ट मीसा के तहत और डिफेंस ऑफ इंडियन रूल डी आईयार के तहत इन्होंने बाइस महिने जेल म रखा था जी और इलेक्शन भी गलत फहमी में कराया था क्योंकि इनको एजेंसी ने बता दिया कि अब मिस्स गांदी आपकी पॉप्लारिटी बहुत बन गई है तो आपने इलेक्शन करा दिया नहीं तो आप इलेक्शन कराते भी नहीं तो जिन पार्टी का ये ट्रैक रिक करते हैं कि प्रजातंत्र इस देश में 1947 से पहले था सबसे पुराना प्रजातंत्र का देश है तो वो भारत है हम ये मानने वाले लोग हैं तो इसलिए हम कहां प्रजातंत्र को कभी तकलीफ देने वाले हैं और चुनाओ में लोगों का आशिरवाद मिल रहा है खरगे साब आश्यक्या अजाने जो यह वक्तव दिया और यह एक्चुली और टी लिए काड़करताओं को जगाने के लिए प्लिए इसके बाद तुमको चुनाओ लड़ा का लड़ने का मुका नहीं मिलेगा इसलिए उठो जाGO यही अंति मौका है इसलिए उन्होंने का आई यह आप बात क्यों कह रहे हैं कि इसके बाद Congress Party को चुनाव लड़ने का मौका नहीं लेगा मतलब आपको लगता है Congress Party 2024 के बाद कुछ हो जाएगा Congress Party को आप बोल रहे हो मैं तो यह बोल रहा हूं कि वह अपनी पार्टी को जगा रहे थे उनको इंत्यूज करने की कोशिश कर रहे थे क्योंकि ना ताली बज रही थी ना को रिस्पॉंस आ रहा था ना जनता से आ रहा था तो उन्हें का यह अंति मौका है खड़े हो जाओ तो यह वक्तवे बन गया क्योंकि राश्टी अधिक्ष ने कहा तो वह वक्तवे बन गया लेकिन हमारे तरफ से ऐसा नहीं कि Congress लेकिन आप लोगों ने भी परिवारवाद का आरोप लगाना छोड़ा नहीं Congress Party पर अब तो राहूल जी भी अध्यक्ष नहीं है सोनिय जी भी अध्यक्ष नहीं है प्रियंका जी भी अध्यक्ष नहीं है आप तो खड़के जी अध्यक्ष है परदान मंत्री ने आज भी परिवारवाद पे बोल दिया कि एक परिवार के लिए सारा काम होता है हां होता ही है अध्यक्ष तो यह हैं लेकिन ब्रैंडिंग कि कि हूरे है यह PR क्या मुझतरा रिलांचिंग यह रिलाँ व miss कि हूरी री पैकेजिंग कि हो रही है यह किसली हो रही है तो यह तो स्पोक्स परसना जाते है न बोट असल तो लीडर्शिप तो उनको उनकी ग्रो करा रहे हैं खड़गे जी का कोई यात्रा निकलती तो मेरे समझ में आता कि उनकी कोई उनके नेत्रतों में चल रहा है तो उनके नेत्रतों में चल नहीं रहा है वो तो इस से नौर्थ भी जाना हो तो एक ही आदमी इस से वेस्ट भी जाना हो तो एक ही आदमी तो ये तो अपने आप में बता जेता है कि कौन किसको आगे बढ़ाने का प्रयास हो रहा है जी लेकिन जब राहूल जी मंदिर जाते हैं अभी वो जोतिरलिंग है जारकंड में वहां गए बैदनाध धाम और वहां पर जब वो थे तो वहां पर मोदी मोदी के नारे लगवा दिये गए अब कॉंग्रेस कह रही है कि जहां राहूल जी जाते हैं वहां ये लोग भेज देते हैं पीछे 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 पहले तो जो आपने मंदिर कहा ये मंदिर गए तो आप आपने कभी मेरी नियूस तो नहीं लगाई कि ज जीवन का part and parcel है यह मंदिर तब जाते हैं जब चुनाओ की घंटी बजती है मंदिर की घंटी नहीं जब चुनाओ की घंटी बजती है जिन लोगों को यह नहीं मालूम कि जन्यू इधर से पहना जाता है या इधर से पहना जाता है वो लोग जन्यू पहन करके बुलाएं मैं भ आजनितिक कंपल्शन है कि आज देश का इलेक्टुरेट ये देखना चाहता है कि कौन व्यक्ति अपने धर्म के साथ खड़ा है इस बात को देखना चाहता है इसलिए लोग जहां तक आपने दूसरा सवाल किया उनका वो मोधी मोधी के नारे लगेते वहां पर अब वो देख का नारा है इसको हमको समझ लेना चाहिए और इसमें वास्तविक्ता से देखिए आख बंद कर लेने से दुनिया नहीं रुकती दुनिया तो चलती है तो इसलिए वहां भी नारे लगे होंगे कोई मुझे इसमें आश्यर यह नहीं है और वहां कोई हमने भेज के नारे लग हो लगा देता है बिचारा तो वो वो देश की आवाज बन गई आपने तो उसी तरीके से अब आप और तोर छोड़िये डाइस्पोरा में जो लोग पहले बोलते थे कि I am from India oh you're from India which part of the world is it यह हमको 90s में सुनने को मिलता था मिलता था कि नहीं मिलता था आज हम कहते है I am from India oh moody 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 तो दुनिया में भी moody मोडी हो रहा है तो यहां होने में कौन सी वड़ी बात है तो तो हो नहीं है एक आपने नारे की बात करी जैश्री राम की बात करी तो 34 साल पहले पालनपुर में बीजेपी ने नारा लगाया था सौगंद राम की खाते हैं मंदिर वहीं बनाएंगे अब हो गया सौगंद राम की खाई थी मंदिर वहीं बनाया है और निमंतरन तो सब को गया लेकिन का काफी अधिकतर विपक्ष जो था उसने इसको बॉइकॉट किया आप बतौर बीजेपी अध्यक्ष और बतौर एक सनातनी इसको कैसे देखते हैं नहीं देखिए क्या है कि सबसे पहली बात तो यह है कि मुझे लगता है कि उनको जाना चाहिए था लेकिन जब मैं उनकी तरफ से सोछता हूँ तो मुझे लगता था कि वो आ नहीं सकते थे क्यों? क्योंकि इतना विरोद किया था, इतना विरोद किया था, कि वहाख़े कैसे होते हैं? After all, उनके साथ चिपका हुआ है ना? इनके ही लोग, कहते थे थे ना? कि तारीक 2019 के बार लगाओ, ताकि इनको RAM मंदिर का फाइदा ना मिले? It is on record. इनको अपने कर्म इनको इनके पीछे साय की तरह लगे रहते हैं इसलिए नहीं आपाते हैं इनको लगा वहाँ जाएंगे लोग वहाँ जोर से नारा लगाएंगे जैश्री राम यह लगानी पाएंगे क्या करेंगे इसलिए अलग से जाएंगे क्या करेंगे दे विजुलाइज कि वाट विल बी देर पुजीशन और पुजीशन वोड़ बी बिकॉज अव देर एक्टिविटी नॉट बड़ा परसनल सवाल है जब राम मंदिर की प्रान प्रतिष्टा हो रही थी और जब राम लला की मूर्ती सामने आई तो आपके मन में भाव क्या है अगर आप हमारे दर्शकों के साथ शेयर करते हैं तो यह कहूंगा देखिए मैं तो युवा था जब पहली रैली राम मंदिर के सिलसले में बोट क्लब पर हुई थी अब तो बोट क्लब पर रैलिया नहीं होती उस समय बोट क्लब पर रैली होती और वो जो ब वो आंदोलन भी देखा फिर वो भी देखा जब कहा गया कि परिंदा नहीं पर मार सकता वो भी हमने देखा फिर हमने वो भी देखा कि किस तरीके से एक साधूने बस को सारा तोड़ते हुए और अंदर घुज गए फिर वो हमने गोली कांड भी देखा फिर उसके बाद अन जय श्री राम के नारे लगा रहा था तो मुझे सिर्फ इतना ही कहूंगा कि इतना जीवन में कभी खुशी नहीं मिली जो उस समय उस पल में जी लेकिन अब आयोध्या के बाद काशी और मतुरा की भी बात हो रही है कोट में भी केसिज चले गए है ज्यानवापी का उस विश पर पालंपुर में भारतिय जंता पार्टी का ऊफिश्यल लेजोलीशन था और भारतिय जंता पार्टी के लिए राम मंदिर देश का असमिता का सवाल था देश के गौरव का सवाल था जिसके लिए भारतिय जंता पार्टी आगे आए और company किके जातिख़ dos juxt sabal पूचा के साथ क्या करेगी भारतिय जन्ता पार्टी को कि राहूल गांदी है से डाट की हम अगर शासन में आए और अगर हम सत्ता में दोजार चौबिस में आएंगे तो जातिगद जन्गन्णा करवा देंगे देखिए दो अलग-अलग व्यक्तित्व हैं जी पहली बात तो आपने झो नितिश कुमार जी की कही और जातिगद जन्गन्णा की कही भारतिय जंतापार्टी कभी भी जातिगद जन्गन्णा के विरोध में हमने नहीं का हैं पहली बात दूसरी बात जहां तक राहूल गांधी का सवाल है तो काका कालिलकर के रिपोर्ट के ऊपर कौन बैठा रहा इनके पूझ ये परदादा जवाहलाल नहरू कितने साल बारा साल बैठे रहे मंडल कमिशन की रिपोर्ट पर कौन बैठा रहा इनकी पूझ ये दादी इंदरा गांधी दस साल तक और बाद में राजीव गांधी पांच साल तक बैठे रहे और नारा क्या लगाया ना जात को ना पात को ये पार्लिमेंट के अंदर का ओवी सी का विरोध किया अब इनकी स्थिति ऐसी हुई है कि ये कोई मंत्र ढूंड रहे हैं जिस मंत्र से इनको चुनावी नहीं या पार लगे अब इसलिए जातिक जनगना ओबी सी ओबी सी ओबी सी बोलने लगे ओबी सी की कभी नहीं ने चिंता की ओबी सी को constitutional status हमारे नरेंद्र मोदी जी प्रधान मंत्र जी ने दिया है ये भी हमको ध्यान में दिया है they are not in they have got nothing to do with OBC they have got nothing to do with Jati Jan Ganda they have got nothing to do with backward they have got nothing to do with Dalit they have got nothing to do with tribal they have only to do how to reach the corridors of power and how to come into power that is their design तो उसके लिए इनारे ढूंबते रहते हैं कभी जयन्यू जाते हैं कभी उनके साथ खड़े हो जाते हैं इंशाए लाव बारत के होंगे टुकड़े टुकड़े उनके साथ भी खड़े हो जाते हैं कभी इनका इनका बचा हम अवजल सर्मिंदा हैं तेरे कातिल जिन्दा हैं फिर भारत जोड़ो यात्रा पर निकल जाते हैं यह हर कुछ करेंगे हर जगा जाएंगे जहां इनको वोट दिखेगा या वोट का संभावना दिखेगी उत्तरपदेश में बीजेपी क्या कोई बड़ा गडबंदन कर सकती है क्योंकि बार बार अटकले लगाई जा रही है कि मायवत्ती और बीजेपी साथ आ सकते हैं नहीं ऐसा कुछ नहीं है हमारे छोटे दलों के साथ गडबंदन हो गया है राजबर जी के साथ हमारा हमारे साथ आ गए है उसी तरीके से हमारे निशाद पार्टी पहली आ गई थी और हमारे अपने महान पार्टी उनका भी हमारे साथ जुड़ना हुआ है तो इस तरीके से जी, मम्तापेनर जी की टोन बड़ी बड़ी बदल गई है, वो कॉंग्रेस को बोल रही है कि उनकी 40 सीटे भी नहीं आएंगी, और कॉंग्रेस कह रही है कि एडी का दबाव है, इसलिए इस तरह के बायान आ रहे हैं, देखिए मैं आपको कहूं, क्या है इन सब का, मैं इसको अन साइन्टिफिक एलाइंस क्यों बोलता हूं, मैं अन साइन्टिफिक एलाइंस इसलिए बोलता हूं, कि केरला में सी पी एम और कॉंग्रेस लड़ती है, और दिल्ली में हाथ मिलाती है, केरला में सी पी एम और कॉंग्रेस लड़ती है, और दिल्ली में हाथ मिलाती है, के unscientific alliances है जहाँ जहाँ कुरसी ज़्यादा मिलने की उमीद हो वहाँ जुड जाओ जहाँ नहीं मिलने की उमीद हो वहाँ लड़ जाओ यही इनका alliance का मकसद है अब जहाँ तक आपने बात कही Congress की और उनके alliance की वो कभी रह नहीं सकते कभी वो संभव नहीं है और जो कुछ भी वो करें ममता जी करेंगी वो अपने वोट को strengthen करने के लिए करेंगी और Congress Party अपने जरंग से करेंगी इसलिए वो alliance सफल होना मुझे तो नहीं दिखता कि कोई सफल होगा जी चलिए मेरा ममता जी ने खुदी कह दिया कि हम आपके बगेर अच्छे हैं तो उनके कहने के पीछे आप लोग हैं क्या नहीं ऐसा है कि इश्वरे शक्ती होती है वो अपने रंग से काम करती है विपक्ष को लगता ये जो इश्वरे शक्ती है ये उडियी वेल शक्ति है नहीं हमकर है वो उनके करन के कारण ज़गता को करम गलत करों כ तो मैं क्या करूँ पिर मैं बताता हूं आपको तो इसमें कोह इश्वरी शक्ती नहीं है ये जिए एक ऐचनूनी शक्ती है है जी ये ये कानून की शक्ती है जै के मुद्दे पर जिस व्यक्ति ने बटवारा के या रत यात्रा चला के बटवारा यात्रा चलाई उसको भारत रतन देना भारत रतन का अपपान है देखिए सबसे पहली बात तो है कि देश में सब लोगों ने खुशी मनाई कि आदर्णिय लाल कृष्ण अडवानी जी को भ और उसको उसी तरीके से हमें देखना चाहिए वो हमारी पार्टी के तो प्रधम पीडी के नेता रही है लेकिन साथ ही साथ उनका पार्टी को भी और ग्री मंतरी के रूप में और उप प्रधान मंतरी के रूप में भी बहुत बड़ा योगदान है इसलिए उनको भारत रत मिला है इसकी खुशी और प्रदानमंत्री मोदी जी को इसके लिए धन्यवाद और अडवानी जी को बढ़ाई जो लोग इस तरीके की बात कहते हैं कि यह बटवारा और इस तरीके की वो लोग उन्हें देश का इतिहास देश की संस्कृति देश के कल्चर देश का रिच हेरिटेज इससे उनकी अज्ञानता प्रदर्शित होती है उनको इस सब चीजों की जानकारी नहीं है इसलिए वो इस तरीके क्या वक्तवे देते हैं मेरे को अतना ही कहना है कि भगवान उनको सुबुद्धी दे अकल दे कुछ पढ़े लिखें कुछ भ जा रही है कैबिनेट ने पास्त कर दिया है क्या कहना चाहते हैं आप तो देश में भी आएगा देखेंगे हमारे एजन्डा में तो हम लोगों ने तो कहा ही था कि यूशी जी जी लेकिन ठीक है समय पर तहे करेंगा अभी तो उतरा खड़ने किया है जी अब क्योंकि है कि अब बाकी दिगज नेताओं का क्या होगा जो शिवराज जी बसंद्रा जी देखे हमारे हां हमेशा हम 15-20 साल पर नई लीडर्शिप को सोच करके आगे बढ़ाते हैं जी मैं आपको सिर्फ याद दिला दू अमनी जी कि मैं भी एक स्टेट में मिनिस्टर था एक समय आ है और फिर आज वो सभी लोग कोई ने कोई मंत्री है केंद्र सरकार में मंत्री है कोई ने कोई केंद्र सरकार में प्रमुक जिम्मेवारी निभा रहा है तो यह हमारे हाँ ट्राइं टाइमली ट्रांस्फॉर्मेशन का यह कंटिनिवस प्रोसेस है अब इसी तरीके से वसु योग होना सदुप योग होना यह हमारी जिम्मेवारी है इसलिए उनको नई जिम्मेवारी में लगा रहे हैं और वो नई जिम्मेवारी में काम करेंगे और कर रहे हैं वसंद्रा जी हमारे यहां वाइस प्रेसिडेंट हैं बहुत एक्टिवली लगी रही है हमारे शिवराज यह जो विक्सित भारत की कलपना यात्रा है उसमें अनोंने चारों स्टेट मेश साॉट के स्टेड में जा करें और आगे उनको और जिम्मवारी में लगाये जाएगा गाम में लगाया जाएगा जी लोकसभा olmas पा चुनाव भी थो क्या लोकसभा हमें तो लोकसभाचुनाव म हमेशा हम तो हमेशा ही यह कोई हम ऐसा नहीं कहते हैं कि तेरा टिकट काट रहे हम हमेशा कहते हैं कि नए लोगों को ला रहे हैं नए लोगों को लाने में कुछ जाते हैं तो उनको नहीं जगा ले जाते हैं ऐसा थोड़ी ना कि उनको घर बठा जेते हैं किसी को घर नहीं लेकिन भार्तिय जनता पार्टी सारी चीजों का सही विशलेशन करने के बाद जी फैसला लेती है और इस फैसले में हम सब को यह कहते हैं कोई भी व्यक्ति राजनीती में किसी भी जगह को अपने अपना अधिकार समझ करके न बैठे सबको चलते रहना है बढ़ते रहना है चलते रहो चलते रहो चलते रहो नए मकाम नए वो मिलेंगे उस पर आपको बिल्कुल बिल्कुल हम आखरी राउंड पर पहुंच गए हैं और ये तस्वीर वाला राउंड है तस्वीर वारे राउंड पर जाने से पहले वीडियो वाल पर एक तस्वीर आएगी और फिर उस पर नड़ा जी आपका हम जवाब लेंगे राम लला जी की तस्वीर है क्या कहना चाहेंगे आप मेरा जवाब मिलगे आपको ये हमारे लिए जैए श्री राम जी अगली तस्वीर देख लेते हैं किसकी आ रहे हैं मुझे भी नहीं पता ये सर्प्राइज है अब सेमन सुरें जी के साथ केजरिवाल जी बैठे हैं बर्ड्स ओफ फेदर फ्लॉक टुगेधर और कुछ कहना चाहते हैं आप नहीं मैंते ही कहांगा बर्ड्स ओफेदर फ्लॉक टुगेधर जी अगली तस्वीर देख लेते हैं किसकी आ रही है जी बहुत बहुत शुक्रिया नदा जी आप न्यूज एटीन के मंच पर आए आपने व्यापक समय दिया और इस कारिक्रम के में आपने पाट लिया थैंक यू सो मच जगत प्रकाश्निट झाल